मोनू मानेसर मोनू मानेसर मानेसर मेरा रिश्तेदार नहीं है जो पचास बार नाम लेकर उसको फ़ेमस करूँ। तुम लोगों ने बहुत कमी कसर नहीं छोड़ रखी उसको फ़ेमस करने में। तुमने बहुत पूरी कमी की, उससे ज़्यादा कमी सरकार ने की। तो मुझे उसको फ़ेमस करने की मैं अपने अपने शब्दों से न, मैं उस व्यक्ति का नाम ही नहीं लेना चाहती और आप मेरे से नाम लिवा रहे हैं।
क्या है मोनू सर दंगाई है क्या है? आप क्या महसूस कर रहे हैं?
मैं कह रही हूँ कि एक एक व्यक्ति पर मुकदमा होना चाहिए जिन्होंने सुनिए वो आपके जीजा होंगे।
मैडम।
अगर वो कह रहे हैं ना तो आप मानिए।
अरे हमारे जीजा होते तो हम चाय
आप मुझे क्यों बता रहे पहले तो आप अपनी भाषा सुधारिए अपनी भाषा शैली सुधारिए। का तो क्यों नहीं सरकार के लोगों ने कहा कि आप नहीं आइए?
कितना सरकार कितना शांति करवाएगी?
क्यों?
बार बार आप लोग पत्थर चलाएँगे बार बार जो है
कितना नहीं क्यों? खट्टर कहते हैं कि हम एक एक व्यक्ति की रक्षा नहीं कर सकते। एक एक व्यक्ति से आप वोट ले सकते हैं, लेकिन आप रक्षा नहीं कर सकते। आप कुत्ते बिल्लियों की रक्षा कर सकते हैं, आप ज़मीन के टुकड़ों की रक्षा कर सकते हैं, लेकिन जिन्होंने, जिनके छाती पे और सिर पे पैर रख करके आज आप मुख्यमंत्री पद पर बैठे हुए, उन्हीं को कहते हो कि मैं एक एक व्यक्ति की रक्षा नहीं कर सकता। एक इनका मुख्यमंत्री कहता है कि ऐसे हज़ारों घटनाएँ हुई हैं मणिपुर में, इन्हीं के मुख्यमंत्रियों के दिमाग में ऐसी चीज़ें चलती हैं।
मामा खान ने चैलेंज किया था उन्हें आके दिखाए नाक में बता देंगे भूस भर देंगे बत्तीसी बना देंगे। कांग्रेस के विधायक हैं वो उसी से बनाए बोले कांग्रेस की वजह से हुआ ये।
देखिए, जो भी व्यक्ति, क्यों आप किसी पार्टी को कैसे कर सकते हो?
मामा खान ने चैलेंज किया था आके दिखाए मेवात में
देखिए, एक एक व्यक्ति पार्टी नहीं हो सकती, एक व्यक्ति संगठन नहीं हो सकता, एक व्यक्ति पूरा धर्म नहीं हो सकता, एक व्यक्ति पूरा मज़हब नहीं हो सकता। अगर एक व्यक्ति ने कहा तो ये किसने कहा आपको कि ये पूरे कांग्रेस ने कहा है? किसने कहा?
विधानसभा में भी बोला था।
देखिए, बिल्कुल मेरी बात सुनिए, अगर
विधानसभा में।
बिल्कुल आपके जैसे शब्द का इस्तेमाल किया गया जिस तरीके से किसानों ने कहा था कि बक्कल ताड़ देंगे उसी तरीके से मेमन खान ने कहा है।
वहाँ पर देखिए, अगर शांति के लिए अच्छी बात है, वहाँ पर कोई भी झगड़ा करने के लिए नहीं जाना चाहिए। कोई भी व्यक्ति, चाहे वो हिंदू है, चाहे वो मुस्लिम है, फ़िलहाल नूह मेवात पर सारे रोटियाँ सेक रहे हैं, क्या ज़रूरत है नूह मेवात को इस समय पता है आपको? उनको घर की ज़रूरत है, उनको शांति की ज़रूरत है, बुज़ुर्ग हैं, रो रहे हैं, उसमें हिंदू भी हैं, मुस्लिम भी हैं, दोनों हैं, ऐसा नहीं है हिंदू ही है या मुस्लिम ही है, दुकानें तोड़ी जा रही हैं। और सबसे बड़ी और अहम बात, वहाँ के जो लोकल किसान हैं, जो वहाँ के रहने वाले मूल रूप से निवासी हैं, उन्होंने शांति की अपील की, उन्होंने किसी भी झगड़े में जाने से बिल्कुल साफ मना कर दिया, खास करके वहाँ का जो ज़्यादा आबादी का तबका है, ये अच्छा है।
हाँ तो जिम्मेदार कौन है? दंगा किसने करवाया है? कांग्रेस को माना जाए।
देखिए, जहाँ इनकी क्यों माना जाएगा कांग्रेस को, सरकार किसकी है भाई? आप ये बताइए, सरकार क्यों?
सरकार किसकी कांग्रेस की है।
हरियाणा में सरकार कांग्रेस की है? अगर कांग्रेस की सरकार है तो आप बताइए, आपको इतना ही ज्ञान नहीं है, एक पत्रकार होकर के आपको ये नहीं पता हरियाणा में सरकार किसकी है? हरियाणा में खट्टर मुख्यमंत्री है, भाजपा की सरकार है, तो जहाँ पर
पहले वो भी तो कांग्रेस
विधायक वहाँ का कांग्रेसी है ना।
सुनिए विधायक, अरे आप मतलब पूरा मुख्यमंत्री का बात चल रहा है यहाँ, और आप सिर्फ़ विधायक को उठा रहे हैं, और आप विधायक को वजह से पूरा कांग्रेस को जिम्मेदार बना रहे हैं। जो खट्टर वहां से मुख्यमंत्री हैं उनको क्यों नहीं आप जिम्मेदारी समझते? दूसरी बात, सरकार का
जी
उन्होंने बुलडोजर चला दिया और कैसे क्या
काम है,
बुलडोजर चला तो रहे हैं।
कर और कार्रवाई क्या करें?
मैम जुनैद नासिर का जो
अगले दिन ही बुलडोजर चला दिया।
देखिए, सबसे पहली बात, जो कानूनी कार्रवाई है वो सभी पर होनी चाहिए। पहले आप इस बात को समझ लीजिए, वो अकेले किसी एक व्यक्ति पर नहीं, क्योंकि वहाँ दुकानें तोड़ी गई, वहाँ महिलाएँ बेघर हैं, बच्चे बेघर हैं, उन्हें कुछ भी नहीं पता। और जो भी संगठन वहाँ रैली निकालने के लिए जा रहे हैं, जब कभी इस तरीके का माहौल होता है तो उन पर रोक लगनी चाहिए, चाहे वो मुस्लिम संगठन हो, चाहे वो हिंदू संगठन हो।
मोनू मानेसर हिंदू रक्षक है वो हिंदुओं के लिए लड़ रहे हैं दिन रात आपके तरह नहीं करते हैं।
शोभा यात्रा का आह्वान करता है।
कितनी बार गए मोनू मानेसर, जो लखीमपुर की बेटियों के शरीर से कपड़े खींचे गए, बलात्कार किए गए, उनके शरीर में हाथ डाले गए, उनके सतन को खींचा गया, कितनी बार गए? वो भी बेटियाँ हिंदुओं की भी हैं, है ना?
तो माँ गाय भी तो माँ है गाय भी तो माँ है माँ की रक्षा कर रहे हैं।
आप कितनी बार गए? कितनी बार मोनू गुड़गांव को किस लिए जाना जाता है, किस लिए जा, जाना जाता है? अच्छी अच्छी कंपनियों के लिए, अच्छे अच्छे डेवलप के लिए। और आज आप एक ऐसे व्यक्ति का नाम ले रहे हैं, इनको दिक्कत है ना, आज ये घटना हुई तो ये हिंदू मुस्लिम है तो सरकार को कोई दिक्कत नहीं है, केंद्र में बैठी सरकार को दिक्कत नहीं है, राज्य में इनकी सरकार है उनको दिक्कत नहीं है। और इतने दिनों से नब्बे दिन से ज्यादा हो गए मणिपुर की घटना को, मणिपुर में आंदोलन चल रहा है, मणिपुर में धरना चल रहा है और जूझ रहा है मणिपुर आग से, उस सारे प्रकरण को दबाने के लिए जो ये नूह मेवात किया गया, तो तुम क्या सोच रहे हो बेटियों की चीख बंद हो जाएँगी, मणिपुर की चीखें बंद हो जाएँगी?
लेकिन एक चीज़ बताइए आपने कहा कि मणिपुर को दबाने के लिए जो है नूह मेवात किया गया।
फिर
अगर नूह मेवात के जो गुनेगार हैं जिसको आप गुनेगार मानते हैं अगर उसको कांग्रेस की सरकार जेल में बंद करती तो शायद आज ये दंगा नहीं होता। मोनू मानेसर हो उसको अगर पकड़ती सर, राजस्थान सरकार तो आज ये माहौल नहीं बनते आज ये
राजस्थान सरकार।
देखिए, मैंने ये भी सुनिए सुनिए मेरी बात, इस बात का भी मैंने अच्छे से पता लगाया।
हालात नहीं होते। क्यों नहीं पकड़ा? आप माने कांग्रेस जिम्मेदार है।
ये जो आप मुझे बता रहे हैं व्यक्ति को, ये जो नूह वाला इलाका है, ये हरियाणा और राजस्थान का बॉर्डर है और वहां पर उसके पीछे भी लोग लगे हुए हैं, ऐसा नहीं है नहीं लगे हुए हैं। और मैं भी अपील करूंगी राजस्थान सरकार से भी और खट्टर जी से भी कि आप ये कहते हो कि मैं एक एक व्यक्ति की रक्षा नहीं कर सकता, अगर आप रक्षा नहीं कर सकते तो आप अपने पद को छोड़िए, अपने पद को त्यागिए अगर आप रक्षा नहीं कर सकते। और मैं अपील करूंगी कि जल्द से जल्द उस पर कार्रवाई हो और उसको पकड़ा जाए, क्योंकि कोई भी व्यक्ति अगर हिंसा फैलाता है, कोई भी व्यक्ति एक्स वाई जेड, चाहे वो हिंदू है, चाहे वो मुस्लिम है, चाहे वो कोई भी है, वो कभी देश के हित में और अपने धर्म के हित में हो ही नहीं सकता।
वहाँ पंचायत हो रहा है कि मुसलमानों का बाइकआउट करना है। रेरी पटरी वाले सब्ज़ी वाले मुसलमान हरियाणा खाली कर दे।
अच्छा, तो मोनू मानेसर जैसे लोग लगाएंगे क्या फिर सब्जी के ठेले? फिर हम उनसे खरीदेंगे जिसका जो काम है, जिसका जो व्यवसाय है।
हिंदू से खरीदना है मुसलमानों से नहीं।
सिर्फ़ हिंदू सर।
तो सारे जितने ये गौरक्षक बनते हैं, मैं इन सभी से पूछना चाहती हूँ कि इनके घर में किस किस के घर में गाय की सेवा होती है, बताइए।
सब करते हैं।
सब करते हैं। कितनी गायों को पाल रहे हैं? जब इतनी गाय को ये पाल रहे हैं, जब इतनी सड़कों पे गाय माँ घूम रही है, सिर्फ आप चिल्लाना जानते हो, झूठ बोलना जानते हो कि वही तो मैं, सरकार किसकी है?
हरियाणा पुलिस ऐसा ही सम्मानित कर रही है उन लोगों को।
अब देखिए सरकार में, भाजपा सरकार में ऐसा माहौल हुआ है कि बलात्कारियों को रिहा किया गया, मणिपुर में बेटियों के कपड़े उतारे गए, उनका बलात्कार किया गया, उनका शोषण किया गया।
भाई आगे लगाइए।
अब हरियाणा में ये मैटर हुआ और उनको सम्मानित किया जा रहा है, तो ये भाजपा में ही पॉसिबल है।
चेतावनी।
साथ मैडम मैडम बिट्टू बजरंगी के साथ आपने कौन सा अन्याय कर दिया कि वो पहले कह रहे थे कि जीजा जी आ रहे हैं बाद में जो फूट फूट कर रोने लगे।
कह रहे जीजा का ऐसा स्वागत होता है लाठी डंडों सा।
आपने जीजा जी का स्वागत नहीं किया सही से।
दस्त हो गया जीजा जी का।
देखिए वो तुम्हारे जीजा होंगे, पहले तो आप अपनी भाषा सुधारिए, अपनी भाषा शैली सुधारिए।
अरे वो कह रहे हैं मैडम।
सुनिए, वो आपके जीजा होंगे, अगर वो कह रहे हैं ना तो आप मानिए, आप मुझे क्यों बता रहे?
अरे हमारे जीजा होते तो हम चाय पानी खिलाते हम लाठ, लाठी थोड़ी मारते पत्थर थोड़ी मारते।
नहीं नहीं, हमें मत बताइए, हमें मत बताइए। तो आप बनाइए, बुलाइए उनको अपना जीजा बना करके अपने घर में बिठाइए। सबसे पहली बात, इस धरती पर जितने भी धर्म हैं, अगर आपने अपना धर्म भी पढ़ा हो, क्या मुस्लिम धर्म ये कहता है कि आप लड़ाई झगड़े दंगे करो?
हाँ।
बताइए क्या लिखा है कहीं कुरान में?
कहीं नहीं लिखा हुआ शांति से रहना है।
ऐसे ही किसी धर्म की, ऐसे ही किसी धर्म की पुस्तक में नहीं लिखा हुआ। और जो लोग ऐसी चीजें फैलाते हैं समाज में, ऐसा जहर घोलते हैं, उनका धर्म से कोई ताल्लुक नहीं होता। उन
तो ब्राह्मण भी साथ आएँगे क्या मुसलमानों के?
मौला
किसके साथ में? देखिए, जो देश में शांति करेगा वो हर व्यक्ति एक दूसरे के साथ होगा, चाहे वो कोई भी व्यक्ति हो।
हम्म हम्म।
जो देश में शांति मोहब्बत का पैगाम लेकर देश में शांति की नूह मेवात की जनता से अपील करेगा शांति की, चाहे वो कोई भी व्यक्ति हो, किसी भी धर्म के व्यक्ति हो, तो उनके सबके साथ हैं हम जैसे लोग।
जल अभिषेक करेंगे कह दिया कि इसी इसी सावन में जल अभिषेक करेंगे नूह में हम।
क्या किस चीज का जल अभिषेक?
जल अभिषेक जो रोका गया है जिसमें दंगा कर दिया जाहिर ने।
अब एक बात बताइए, क्या अगर कोई अपने इष्ट को जलाभिषेक करना चाहे, ऐसा है क्या कि कोई नूह मेवात में एक भी मंदिर नहीं है? ऐसा नहीं है ना, वहाँ मंदिर भी है, वहाँ मस्जिदें भी हैं, तो वो अपने यहाँ पर, सुनिए सुनिए, अपने यहाँ अपने इष्ट को कोई भी जलाभिषेक कर सकता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि तुम उसको उग्र रूप दो और तुम गलत चीजों का मैसेज करो।
हाँ तो जाने से रोक रहे हैं ना जिहादी वहाँ पे तो कह रहे जा गए हैं।
अगर जाना है तो आराम से जाइए, कीजिए जलाभिषेक, कौन मना करेगा, आराम से जाइए। लेकिन आप जलाभिषेक की आड़ में लड़ाई झगड़ा करना, उल्टी सीधी बातें समाज में फैलाना, ये कहाँ का सही है?
हम्म।
बताइए कहाँ का सही है?
कांग्रेस की टीम गई तो रोक दिया बैरिकेड लगा के बाहर ही।
सुनिए, ऐस नहीं नहीं नहीं, जो व्यक्ति समाज में असामाजिक तत्व होते हैं उनको रोकना चाहिए।
अंदर नहीं जाने दिया कांग्रेस ने। नहीं।
अगर आपको जाना है तो आप शांति से जाइए, कौन रोकेगा?
देश में रहना होगा मैडम तो योगी मोदी कहना होगा।
हाँ।
देखिए, मैं तो देश में हूं और मैं दोनों ही व्यक्तियों का सम्मानित पद पर सम्मान करती हूं, लेकिन लेकिन इस इस देश में ये कानून नहीं है कि आप किसी के नाम के जयकारे लगाएं।
मुसलमानों को मार दिया जा रहा है।
मैं अपने इष्ट के नाम के जयकारे लगाऊंगी, मैं अपने आराध्या के नाम के जयकारे लगाऊंगी,
गोली मार दी जाएगी देखा नहीं आपने ट्रेन
गोली मार दी गई
कोई बात नहीं है।
में?
आज मुसलमानों को।
जब गोली जब गोली मारी जाए मुझे तो आप लोग बस इतना कहना कि लड़ते लड़ते देश के भाईचारे के लिए मर गई, खत्म बात।
आप बता रही मुसलमानों को मारा जा रहा है ट्रेन में नहीं
आप ही कह रहे हो।
मौलाना साद के परिवार से क्या कहना चाहेंगे जिस इमाम को गुड़गांव में जो है कुछ दंगाइयों ने दंगाई कहेंगे या हिंदू रक्षक कहेंगे उन्होंने जो उसकी हत्या कर दी उसके फैमिली से क्या माफ़ी मांगेंगे आप
मार डाला।
देखिए, सुनिए, मैं यही कहना चाहूंगी उनके परिवार वालों को, अब अब तो फिलहाल वो ऐसी स्थिति में है कि आ,
पूरे हिंदू समाज की तरफ़ से?
शब्दों में बयां करना भी बहुत मुश्किल है जो उन पे बीत रही है, जो घटना उनके परिवार, उनके बच्चों ने आज जो महसूस कर रहे हैं। सबसे पहले तो मेरे पूरी संवेदना है उनके साथ में, और मैं दोनों ही धर्म के लोगों से, मुस्लिम धर्म के लोगों से भी और सनातन धर्म के लोगों से भी अपील करती हूँ कि आप शांति बनाएं।
आखिरी सवाल आखिरी सवाल आखिरी सवाल
देश में शांति की ज़रूरत है और राजस्थान में चुनाव है, इनको भय है, डर है हारने का, तो राजस्थान के बिल्कुल करीब में आता है नूह मेवात। उधर मणिपुर की बेटियों की चीख इस हिंदुस्तान से बाहर भी जा चुकी है, इसलिए इन्होंने ये सब चीज़ें की है मिलकर के दोनों लोगों ने।
आखिरी सवाल। मणिपुर पे हम बात नहीं करेंगे, मणिपुर पे हम बात नहीं करेंगे,
क्यों नहीं करेंगे? मणिपुर का कोई मुद्दा नहीं है, हिंदू मुस्लिम मुद्दा है, मणिपुर का मुद्दा नहीं है आपके आपकी नजरों में। बेटियों की खाल की तरह खींचे गए कपड़े, उनके शरीर में हाथ डालेगा, आप कहते हैं मणिपुर पर बात नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे आप बात? मेन मैटर ही पूरा मणिपुर है और मणिपुर के मुद्दे को दबाने के लिए ये पूरा नूह मेवात जो रचा जा रहा है, आप समझ क्यों नहीं रहे हैं बात को?
नूह में बात पे करेंगे ना आप। तो क्या एक एक आखिरी सवाल, आखिरी सवाल, आखिरी सवाल, आखिरी सवाल, मोनू मानेसर को क्या कहेंगे आप? मोनू मानेसर से क्या कहना चाहेंगे?
मैं, मैं यही कहना चाहूंगी कि अगर आपको वेदों का ज्ञान है, अगर आपको शास्त्रों का ज्ञान है, अगर आप इतने ही बड़े गौरक्षक हैं, उस माँ को सच में ही मानते हैं और इतने ही बड़े आप हिंदू रक्षक हैं, तो आप मुझे ये बताइए कि इस हिंदुस्तान की सड़कों पर इतनी गायें जो हैं वो हमारी घूम रही हैं, पन्नी खाती हैं, पन्नी खा के उनके मृत्यु हो जाती है, बीमार हो जाती हैं।
बिट्टू बजरंगी से क्या कहेंगे? हाँ,
हजार हजार गाय आप अपने घर में बांध लीजिए, दूसरों की गौशाला में जाकर के फोटो सेशन मत कराइए, तब मैं मानूंगी कि हाँ आप वाकई गौरक्षक हैं, तब मैं मानूंगी कि आप देश के प्रति नहीं, आप धर्म के प्रति लड़ रहे हैं।
तो फिर क्या है, ये लोग दंगाई हैं, आतंकवादी हैं, क्या है?
ये, ये सरकार का काम है पता करना, और जो उन्होंने किया है वो उसका काम है सरकार का, मेरा काम नहीं। अगर मैं किसी को सर्टिफिकेट नहीं बांटती, क्यों क्यों मैं तो बोल रही हूँ,
पूनम पंडित आखिर क्यों बच रही है मोनू मनेसर को बोलने में?
डरती हैं क्या? पूनम पंडित
कहाँ डर
और कैसे बोलूं,
डर, डर रही हैं
रही है पूनम पंडित?
और कैसे बोलूं? अगर
आप उनकी गिरफ्तारी की मांग नहीं कर रही है।
क्या?
मैंने तो किया, शुरू में ही किया।
कहाँ कुछ बोले?
अरे मैंने बोला नहीं, आप झूठ बोल रहे हैं, आप उठा करके वीडियो देखिए।
कि मोनू, आप ये कहीं
बोला कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए, चाहे कोई भी व्यक्ति हो, चाहे कोई हिंदू हो, चाहे कोई मुस्लिम हो।
नहीं नहीं, मोनू मनेसर पे पूरा इल्ज़ाम है।
मोनू मानेसर, मोनू मानेसर, मानेसर मेरा रिश्तेदार नहीं है जो पचास बार नाम लेकर उसको फेमस करूं। तुम लोगों ने बहुत कमी कसर नहीं छोड़ रखी उसको फेमस करने में, तुमने बहुत पूरी कमी की, उससे ज्यादा कमी सरकार ने की। तो मुझे उसको फेमस करने की, मैं अपने, अपने शब्दों से न, मैं उस व्यक्ति का नाम ही नहीं लेना चाहती और आप मेरे से नाम लिवा रहे हैं।
क्या है मोनू मानेसर, दंगाई है क्या है? आप क्या महसूस कर रहे हैं?
मैं कह रही हूँ कि एक एक व्यक्ति पर मुकदमा होना चाहिए जिन्होंने वहां लड़ाई झगड़ा किया, चाहे वो कोई भी है।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया।